मैं हूँ पायल रहादगी, जी हाँ, हम सब ने देखा होगा कि कैसे नेहा दूपिया ने अपनी क्लारिफिकेशन में एक लेटर रिलीज किया है अपने सोशल मीडिया, you know, पोर्टल्स पर और उस लेटर के अंदर उसने obviously feminist victim card play किया है, उसने कहा है कि कैसे सोशल मीडिया के ट्रोल्स अब उसकी family को अटाक कर रहे है, उसके husband को अटाक कर रहे है, उसके father को अटाक कर रहे है, उसके friends को अटाक कर रहे है, friends यानि शायद करन जोहर, because करन जोहर only casts her in lust stories, जबकि वो ये भी कह रही है कि अब ये social media trolls, उसकी बच्ची का account भी target कर रहे है, तो मुझे समझ नहीं पढ़ रहा है कि ये बच्ची, जो इतनी छोटी सी बच्ची है, वो कैसे social media पे अपना account handle कर रही है, obviously वो social media पे अपना account handle कर सकती है, नेहा दूपया की बच्ची, then obviously वो नेहा दूपया की and see that उसकी मा कैसे एक roadies show के अंदर गंदी गंदी गालिया देती है male contestants को, वो roadies show जिसके अंदर judges आमतोर से रोज male contestants को थपड मारते हैं, chair तोडते हैं, table तोडते हैं, क्योंकि ये show का format है, show का format ही हिंसा है, show का format ही violence है और नेहा दूपया लोगों को letter के अंदर domestic violence के उपर lecture दे रही है कि कैसे domestic violence को वो support नहीं करती, इसलिए जब वो male contestant ने बोला कि उसने उसकी girlfriend को थपड मारा, क्योंकि उसकी girlfriend के affair थे 5 आदमियों के साथ, तो उसको बुरा लगा, पकर मैं समझना चाहती हूँ, नेहा दूपया, आप शायद अपने show के अंदर ही कोई female contestant को कह रही थी कि हम औरतों के अंदर ऐसा power है कि हम situation को बदल सकते हैं अपने फाइदे के लिए और वो power को हमें पहचानना चाहिए, शायद आप obviously वो female contestant को कह रही थी कि कैसे fake molestation cases apply किये जाते हैं by the feminist, क्यों क्योंकि उनको news में आना होता है या उनको personal बदला लेना होता है, तो आप जैसे लोग, obviously इस देश के अंदर feminism द्वारा, you know, innocent पूरुशो को फसाते हैं molestation cases के अंदर, साथ-साथ में नेहा दूपया के समर्थन में आई सोनम कपूर और दिया मिर्जा, दोनों कह रहे थे कि हाँ हम हिंसा का support नहीं करते हैं, हम गांधी जी के अंधभक्त हैं, अच्छी बा पात साल से जज़ बन कर बैठी है, क्यों? क्योंकि नेहा दूपया किसकी best friend रही है, राज नायक की, राजू के बारे में तो मैंने पहले बात करी है, मगर आज मैं उसके ओपर बात नहीं करना चाहती, राजू और मनीशा शर्मा तो बहुत famous हो गए, जबकि वो camera के सामने भ दूसरी बात है, Bollywood के अंदर या TV इंडस्ट्री के अंदर, मगर ये जो दोगलापन है, ये completely एक अलग ही जोन है, जहां पे नेहा दूपया बात कर रही है कि कैसे वो domestic violence के खिलाफ आवाज उठा रही है, जबकि उसके शो के अंदर, उसके जो co-judges है, खुलने तौर से male contestants क थपड मारते है, कुरसी तोडते है, टेबल तोडते है, क्यों? क्योंकि उनको show की TRP बना रही है, नेहा दूपया खुद female contestants को बोलती है कि कैसे चालाकी से अपना औरत होने का फायदा उठाओ और situation को अपने हिसाब से बदलो अपने फायदे के लिए, चाहे इसके लिए क्यों ना लगाना पड़े, पूरुशो के ओपर, तो यह है आपकी दोगली feminist, और इन दोगली feminist के समर्थन में आई, Sonam Kapoor, जो obviously Hindu phobic है, और Diyamilza, जिसकी लाइफ में अब कुछ है ने, क्योंकि obviously, वो divorce ले चुकी है, अपने husband से, अब क्यों ले चुकी है, that is their personal matter, and I don't want to even know why she has taken divorce, but obviously, वो यह कह रही है, कि वो हिंसा का समर्थन नहीं करती, तो क्या Sonam Kapoor, Diyamilza, रोडी शो के अंदर जो हिंसा होती है, उसका समर्थन करते हैं? नहीं, obviously, उसके ओपर तो यह बातचीत नहीं करेंगे, क्योंकि इसके ओपर अगर बातचीत करेंगे, तो फस जाएंगे, उनको तो सिर्फ अपना Feminism का Card यूज़ करना है, अपने फाइदे के लिए, साथ-साथ में Diyamilza ने बोला, कि अब सोशल मीडिया के ट्रोल्स उसके बच्ची को अटैक कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं पढ़ता कि तीन साल की या दो साल की बच्ची सोशल मीडिया पे कब से अपनी बच्ची का उपयोग किया, उसी तरह से अपनी बच्ची का उपयोग कर रही है विक्टम कार्ट प्ले करने के लिए, ये कहकर कि मेरी बच्ची के अकाउंट के उपर गंदी-गंदी गालिया दी सोशल मीडिया ट्रोल्स ने, तो मुझे आप इतना बताईए कि अगर आपकी बच्ची सोशल मीडिया अकाउंट के कमेंट्स पर सकती है, तो क्या आपकी इनके सामने इतनी हिंसा हो रही है, रोडी स्चो के अंदर, ये सारे जो हिंसा का प्रदर्शन होता है, ये सेम प्रदर्शन हम JNU के छात्रों में देखते हैं, जो नौजवान है हमारे देश के, तो ऐसे शोज को भारत के अंदर क्यों अलाव किया जाता है, जिन शोज के प्रेरित होते हैं और obviously देश के अंदर देश द्रोही वाली कार्या करते हैं तो मुझे समझ नहीं पढ़ रहा है कि हमारे information and broadcasting ministry ऐसा show चलने कैसे देती है भारत के अंदर क्यों क्योंकि भारत तो obviously एक लोग तंतर है भारत के अंदर हिंसा के उपर shows चल सकते हैं भारत के अंदर पायल रुहादगी का facebook अभी तक block होगा क्यों क्योंकि पायल रुहादगी देश के हिट में बोलती है पायल रुहादगी अपने प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी को support करती है इसलिए पायल रहादिय का Facebook अभी तक ब्लक होगा मगर भारत के अंदर ऐसे शोज चलेंगे जिस शोज के अंदर उनके judges खुद उटकर कुरसी तोडते हैं टेबल तोडते हैं, हिंसा करते हैं और ये सब शोज को सपोर्ट करेंगे गांधी जी के भक्त जी हाँ, गांधी जी के पुजारी, अहिंसा के पुजारी ये लोग ऐसे हिंसक शोज को सपोर्ट करेंगे क्योंकि ऐसे हिंसक शोज से इनकी रोजी रोटी चल रही है अब मैं सिर्फ समझना चाती हूँ कि सोशल मीडिया के जमाने पर कितना दोगलापन कोई टॉलरेट करेगा इन लोगों का नहीं टॉलरेट करेगा तो अगर ये दोगलापन कंटिन्यू करेंगे तो इनका दोगलापन मैं obviously बोलूंगी और expose करूंगी क्योंकि मुझे लगता है कि enough is enough आप अब domestic abuse का victim card play कर रही है जबकि आपके show के अंदर सिर्फ violence है आप बैठके strong female बनने का drama करती है जबकि आप अपने show के अंदर females को support करती है जो आदमियों के ओपर violence करते है आपके show के अंदर male judges को violence करते है male contestants को थपड मारते है और तब ही आप बैठके सब कुछ देखती है तब आपके मूपे zip एकदम वो लग जाता है मगर अब जब आप फसी तो आप बैठके एक domestic violence का victim card वाला note अपने social media platforms पर डाल रही है और साथ साथ में उसमें अपने papa को भी use कर रही है बच्ची को भी use कर रही है अपने husband को use कर रही है Karan Johar को भी use कर ले क्योंकि Karan Johar ही है जो तिरको काम देता है नेहा because I am just trying to understand the logistics because Karan Johar does not pay any of his actors and there are a lot of actors in Bollywood जो free of cost में काम करते है Karan Johar के लिए I think अभी भी देवी picture में जहां पे तुम काम कर रहे हो वो picture के अंदर आपको कोई पैसे नहीं मिले है अगर आपको talent के थरू hard work के थरू काम करना पड़ता है तो really आपको बहुत जादा time लगता है but I am not going to get into that zone right now I am just trying to understand the mentality of these feminists कि उसने किस बेसिस में अभी ये letter release किया अपने social media platforms पर ये कहकर कि oh my god मेरे को social media trolls है न abuse कर रहे है और साथ साथ में मेरी छोटी सी बच्ची को भी abuse कर रहे है आप अपनी छोटी सी बच्ची को expose क्यों करती है media के सामने आप उसे expose करती है media के सामने क्योंकि आपको उसके through news में रहना है आपकी छोटी सी बच्ची को ये भी नहीं पता Facebook क्या है, Instagram क्या है, Twitter क्या है, ठीक है, तो अगर उसके account को आपने बनाया है, तो वो account या तो आप handle कर रही है, या आपकी PR handle कर रही है, और अगर उस account में गालियां आ रही है, तो गालियां आपकी छोटी बच्ची को नहीं आ रही है, अगर आपकी छोटी बच्ची समझ सकती है, कि वो गालियां उसको आ रही है, तो आपकी छोटी बच्ची आपके शो को भी देख सकती है, जिस शो के अंतर आप खुद अपने मूँ से गालियां देती है So this is the reality of Neha Dupia Diyah Mirza, who has been recently divorced, sorry I am just calling out facts in a public domain, because ये ladies, ahinsa ahinsa की पुजारियां है मतलब क्या कहते है ahinsa ahinsa की बातचीत करती है जब JNU का ड्रामा हुआ जब C.A. के नाम के उपर इतना कुछ हिंसा हुई जामिया मिलिया के अंदर या JNU के अंदर तो ये सब दिया Mirza you know, Anurag Kashyap और ये सब Sonam Kapoor ahinsa की बाते कर रहे थे और आज की तारिक में ये समर्थन में आये है नेहा दूपया के जिसके शोक के अंदर सिर्फ हिंसा ही होती है तो ये इनका दोगलापन है obviously ahinsa की पुजारी Sonam Kapoor जो free में गांधी जी का add करती है आज की तारिक में नेहा दूपया के समर्थन में आई है क्योंकि वो कह रही है कि domestic violence के खिलाफ वो है क्योंकि उसके शोक के अंदर वो आदमी ने वो औरत के उपर थपड मारा मगर उसके शोक के अंदर सिर्फ हिंसा ही हिंसा है तो ये domestic violence का ड्रामा अपने घर पे रखना ठीक है नेहा दूपया आज के बाद ऐसे stupid feminist वाले letters public domain में release मत करना either you change yourself or you you know because आपकी ये जो hypocrisy है अभी नहीं छुपेगी Namaste to all the feminists चाहे आप नेहा दूपया हो चाहे आप दिया मिर्जा हो चाहे आप सोनम कपूर हो आप एक दूसरे के पल्लूओं के पीछे छुप सकते हैं रो सकते हैं और एक नया letter release कर सकते है social media platform पर मगर obviously अगर वो letter दोगला होगा तो आपकी hypocrisy फिर से expose होगी Namaste